नमस्कार दोस्तू देखिए हमारे आस पास बहुत जड़ी बूटिया पाए जाती है ओशदिया पाए जाती है जिनको हम परचान नहीं पाते हैं उनके गुणों को देख नहीं पाते हैं तो आज मैं आपको ऐसी ही जड़ी बूटि से रूबरू करवाने वाला हूं इतने समय भी बचा सकते हैं तो दोस्तो आज इस जड़ी बूटि के बारे में हम बात करने वाले हैं उस जड़ी बूटि का नाम है बेशरम और जैसा कि आप इस वीडियो में देख पा रहे होंगे कुछ इस तरीकी का इसका पोधा होता है इसके फूल होते हैं पतिया होती है अग भारत में पाने की टंकी के पास पा जाता है खेतों में नलकूपों के पास तो दोस्तों आप इसका सेवन करने का तरीका जानिए इसका परियोग करने का तरीका जानिए चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं इसके थूल आप कौन-कौनसी बिमारी को ठीक कर सकते हैं फिर मैं को बदाऊंगा आप इसका सेवन किस तरीके से करें देखिए अगर आपको दाद खाज खुजली एक्जिमा सोराइसिस कहीं पर भी घाव हो चुके हैं चोट लग चुकी है खरोच आ चुके हैं तो आपने सिंपली होता है तो घाव एक से दो दिन में भर जाता है और इसके अलवा अगर आपको सरीर में कहीं पर मोच आ जाती है तो इसके लिए आपने देखिए जो बेश्रम के पत्ते होते हैं हालांकि यह थोड़े जहरीले होते हैं इस वज़े से इन्हें जानवर वगेरा नहीं खाते तो तेल में मिलाकर आप अपनी मोच वाली जगह पर मालिस करेंगे 15-20 मिनट में तो आपको दर्द में राहत मिलती है और इसके लावा देखिए इस पोदे से जो दूद निकलता है उस दूद में किटानू रोधी ततु पाया जाते हैं जिन लोग के दातों में केड़े आपके पेट में ना जा पाये सिर्फ आपके मुह तक ही रहे फिर आप इसे थूक कर बाहर निखाल सकते हैं एक से दो बार में यह आपके दातों के कीड़े को नश्ट कर देगा आपके जो दातों में दर्द हो रहा था उसे खतम कर देता है और साथ ही देखिए अगर आपक की कोई समस्य रहती है हाथ पाव में जोडो में कमर में कहीं दर्द की समस्य रहती है तो आपने सिंपली इसके चार से पांच पते लेने उनको बाट कर इनको पीस कर आपने सिंपली इसका पेश्ट तयार कर लेना है इस पेश्ट को आपने जोडो वाले इस्तान पर लगा द देखने से कुछ नहीं होता जब तक आप इसका परियोग नहीं करेंगे तब तक आपको इसका फायदा नहीं मिले वाला